हेलो ब्यूटीफुल सोल्स, मैं आप सबका स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल पे जिसका नाम है Divine soldier. देखिए दोस्तों, हम सबको पता है कि next month eight eight portal open होने वाला है और ठीक उसके कुछ ही दिनों के बाद इलेवेंथ को full moon भी आने वाला है। तो जब भी कोई नया portal ओपन होने वाला होता है या full moon या न्यू मून आने वाला होता है तो उनकी जो energy होती है वो हम लोगों को पर, हम लोगों के ऊपर प्रभाव डालती है। तो अब हो क्या रहा है कि आप लोग इस energy की वजह से, ठीक है, इस energy की वजह से आप बहुत ज़्यादा पेन फील कर सकते हो, वो बॉडी के किसी भी पार्ट में हो सकता है। जैसा कि सैक्रल चक्रा के आसपास आप पेन फील कर सकते हो, ठीक है, तो आप हार्ट चक्रा के आसपास भी पेन फील कर सकते हो, आप बहुत ज़्यादा एग्जाइटी फील कर सकते हो, आपको उल्टी आने का मन हो सकता है लेकिन आएगी नहीं, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। आप, आपके थर्ड आई में भी पेन हो सकता है, आपके क्राउन चक्रा के आसपास भी पेन हो सकता है, ठीक, आपका सर फटा फटा सा लग रहा होएगा, मतलब ये चीज़ें energy लेवल पे हो रही हैं आप, आपके ऊपर। ये, ये energy के इफ़ेक्ट हैं जो आपके ऊपर पड़ते हैं, तो इससे डरने की या घबराने की ज़रूरत नहीं होती है। सेम ऐसा ही, सेम ऐसी ही चीज़ डीएम की तरफ भी हो रही है, उनको भी बॉडी में पेन हो रहा है, आप थका थका सा फील कर रहे हो, आपको ये होएगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा सोएं, आपका ज़्यादा से ज़्यादा सोने को मन करेगा, ठीक है, खाए, खाए पिए और सो गए, कोई काम करने को मन नहीं करेगा। ये आप ना इस टाइम पर रेस्ट मोड में हो, ठीक है, इसको रेस्ट मोड कहते हैं। सेम वैसा ही जैसे जब हम स्कूल पीरियड में पढ़ते थे, ठीक है, जब हम एक क्लास के फाइनल एग्ज़ाम देते थे तो उसके बाद फाइनल एग्ज़ाम के बाद हमको फ्री कर दिया जाता था कुछ टाइम पीरियड के लिए, और उस टाइम, उस फ्री टाइम पीरियड के बाद हमारा रिज़ल्ट डिक्लेयर किया जाता था। और जब वो रिज़ल्ट डिक्लेयर होता था तो हमको, हम जब हम पास हो जाते थे तो हम एक नए नई क्लास में जाते थे और वहाँ पर जाकर हम नए लेसन सीखते थे। तो ये जो टाइम पीरियड है ये भी सेम वही टाइम पीरियड है, यानी कि आपने इस टाइम पीरियड से पहले अपने आप पर स्पिरिचुअल वर्क किया, अपने आप को हील किया, आपने अपने आप की वाइब्रेशन को बढ़ाया, उस वाइब्रेशन के बढ़ने की वजह से आपने अपने ब्लॉकेजेस को हटाया, यानी कि अपने आप पर स्पिरिचुअल वर्क किया और अपने आप को अपने हायर सेल्फ तक लेके जाए, लेके गए, ठीक है। तो इस तरीके का आपने काम किया, तो अब वो आपने वर्क किया, ये आपका एक मतलब आपने अपने आप पर वर्क किया, उसके बाद ये जो पीरियड चल रहा है ये आपका रेस्ट मोड है, सेम वैसा ही जैसा आपने अपने फाइनल, फाइनल एग्जाम के बाद और रिजल्ट आने से पहले बीच का टाइम होता है, ये वो है, यानी कि आपने अपने पर स्पिरिचुअल वर्क किया, आप रेस्ट मोड में हो। अब इस रेस्ट मोड के बाद एट एट portal ओपन होएगा जिसमें आप फेल या पास डिक्लेयर किए जाओगे और एक नए फेस में एंटर करोगे, ठीक है। अब इस फेस में जो ये आपका टाइम पीरियड चल रहा है इसको आपने कैसे बिताना है, इस, इस टाइम पीरियड में आपको करना क्या है ताकि आप एट एट portal में अच्छे तरीके से एंटर करें, पॉजिटिव तरीके से एंटर करें और एक नए फेस में एंटर करते हुए अपने नए लेसन्स को सीखें।
ठीक है? इस रेस्ट मोड में आपको अपने आप को पॉजिटिव रखना है, अपने आप के लिए नए थॉट क्रिएट करने हैं, आपको अपना जो थॉट प्रोसेस है, नया थॉट प्रोसेस जनरेट करना है, क्योंकि आपने अपनी पिछली चीज़ें ख़त्म कर ली हैं। आप जो पिछले, जो पास्ट में जो आपने किया है उसके और आप पुराने फेस के और नए फेस के बीच बीच हो इस टाइम पे आप, ठीक है? तो आपको यानी कि आपने पिछला काम ख़त्म कर लिया है, नया, नए काम में अभी आपने एंटर करना है, पुराने और नए के बीच के टाइम में हो आप। आपको अब पुराना सब छोड़ दिया है, अब नए फेस में एंटर करने के लिए आपको नया थॉट प्रोसेस जनरेट करना है। उस नए थॉट प्रोसेस को जनरेट करके आपको अपने नए फेस में एंटर करना है। और इस नए थॉट प्रोसेस को जनरेट करने में आपको क्या करना है, आपको जो चीज़ें आप अचीव करना चाहते हो उसके लिए पॉजिटिव माइंड बनाना है, पॉजिटिव थॉट बनाने हैं आपको उसके लिए, ठीक है। मान लीजिए आप अपने पार्टनर के लिए आ, कुछ करना चाहते थे, लेकिन आपने पीछे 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 वाला फेस ख़त्म हो चुका है ना, क्योंकि आप वर्क कर चुके हो। अब आप जो चीज़ें करना चाहते थे लेकिन आज तक किए नहीं हो, आप वो थॉट प्रोसेस जनरेट कीजिए ताकि आप एट एट portal में एंटर होते ही उस पर एक्शन ले सको, ठीक है। मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिए। मान लीजिए आप अपनी जर्नी के लिए कुछ करना चाहते हो, अपनी लाइफ के लिए कुछ करना चाहते हो, अपनी जॉब के लिए कुछ करना चाहते हो, अपने लिए कुछ करना चाहते हो, तो आप नया थॉट प्रोसेस जनरेट कीजिए पॉजिटिव माइंड के साथ उस उस चीज़ को करने के लिए, ठीक है। जैसे ही आप अपने नए थॉट प्रोसेस को जनरेट करते हो, तब आप एक नए फेस में एंटर करते हो पॉजिटिव और न्यू माइंड के साथ। जब आप इस तरीके से नए फेस में एंटर करते हो तब आप एक्शन मोड में आ जाते हो। आप अपने लिए, अपनी लाइफ के लिए, अपनी जर्नी के लिए, अपने अचीवमेंट्स के लिए एक्शन लेते हो, ठीक है। तो इस चीज़ को समझना है। अगर आप लोग नया थॉट प्रोसेस यानी कि एट एट portal में एक्शन मोड में आने के लिए आप एक नया थॉट प्रोसेस जनरेट करना जानना चाहते हो कि हम किस तरीके से अपने अंदर नया थॉट प्रोसेस जनरेट करें जिसकी वजह से हम लोग एक्शन मोड में आएँ, एट एट portal में हम पॉजिटिव तरीके से एंटर करें, अगर आप ये जानना चाहते हो तो आप मेरे से गाइडेंस ले सकते हो। अगर आप मेरे से गाइडेंस लेना चाहते हो तो मैं अपने इंस्टा का जो लिंक है वो अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आप मेरे से इंस्टा पर जुड़ सकते हो और मेरे से इस तरीके की गाइडेंस ले सकते हो। मैं इस तरीके की गाइड, अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हो, मेरे मेरे से किसी तरीके की भी गाइडेंस लेना चाहते हो तो मैं मैं कुछ कुछ पेमेंट्स वो की हूँ तो आप उन पेमेंट को करके मेरे से गाइडेंस ले सकते हो। ये पेमेंट कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है, बहुत इजी वे में मैंने वो रखी हैं इंस्टॉलमेंट। अगर आप किश्तों में भी देना चाहोगे तो आप किश्तों में भी मेरे साथ जुड़ सकते हो, मतलब किश्तों में भी अपनी पेमेंट कर सकते कर सकते हो। देखिए, मेरा मकसद है आपको अगर इस मतलब आप अपनी जर्नी में आगे बढ़ना चाहते हो तो मैं मैं पूरे तरीके से आपको समर्पित हूँ, आपको गाइड करने के लिए रेडी हूँ, ठीक है। अगर आप किसी तरीके की कोई गाइडेंस चाहते हैं, ईट एट portal में पॉजिटिव तरीके से एंटर करना चाहते हैं, आप अपना थॉट प्रोसेस अपना नया जनरेट करना चाहते हो, वो कैसे जनरेट करना है, पॉजिटिव थॉट अपने माइंड में कैसे लेके आने हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको गाइड कर दूंगी अगर आप मेरे से गाइडेंस चाहते हो तो, ठीक है। तो एक एक बात और बोलना चाहूँगी कि प्लीज़ जब भी आप मेरे को मैसेज करें तो प्लीज़ पॉइंट टू पॉइंट मुझे मैसेज किया कीजिए। आप मेरे को पूरी मतलब जब से आपकी जर्नी स्टार्ट हुई होती है, आप वहाँ से लेके आज तक का पूरे का पूरा मुझको लिख के भेजते हो, तो देखिए मेरे पास इतना टाइम नहीं होता कि मैं आपका पूरा वो चैट पढ़ सकूँ, ठीक है। आप सिर्फ तो देखिए आप कितना टाइम लगाओगे उसको लिखने को, फिर मैं कितना टाइम लगाऊंगी उसको पढ़ने में। मैं चाहती हूँ कि आपको जो दिक्कत है इस टाइम पर आपको वो मुझे लिख के भेजिए ताकि मैं उसको झट से पढ़ सकूँ और झट से उस पर रिएक्ट कर दूँ या आपको गाइड गाइड कर दूँ उसके लिए, ठीक है। तो मेरी मेरी एक छोटी सी जो कोशिश है, तो अगर आप गाइडेंस लेना चाहते हो तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हो, ठीक है। तो आज का वीडियो बस इतना ही। Thank you, thank you so much. God bless you all. Take care. Positive रहिए, पॉजिटिव सोचिए अपने बारे में भी और अपनी जर्नी के बारे में भी, ठीक है जी। All the best. God bless you all.